जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Pramod sir Varanasi में। आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं कंप्यूटर का एक स्पेशल टॉपिक है digital financial tool. बिल्कुल टॉपिक वाइज हम लोग चैप्टर को कवर कर रहे हैं और इसके लिए हमने प्लेलिस्ट भी अलग से क्रिएट कर दिया है और उस प्लेलिस्ट में हमने लगभग 50 वीडियो अपलोड किया है। अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर आप वन बाई वन करके अच्छे से देख सकते हैं और वहाँ पर आपका सब कुछ क्लियर हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और इस वीडियो में digital financial tool से जितने भी प्रश्न बन सकते हैं सभी प्रश्न को यहाँ पर हमने समाहित किया है और एक ही एक ही वीडियो में पूरा चैप्टर समाप्त होने वाला है। और यहाँ पर हंड्रेड से ज़्यादा प्रश्न लिए गए हैं बिल्कुल वन लाइनर फॉर्मेट में, तो एक एक प्रश्न रट लीजिएगा, आपको डेफिनेटली एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। अगर आप चाहते हैं कि आपको नोट्स ना बनाना पड़े तो इसके लिए यहाँ पर कंप्यूटर की E-book हमने प्रिपेयर किया है और यह कंप्यूटर की E-book जो है बिल्कुल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल रिलीवेंट बनाया गया है। तो आने वाले टाइम में junior assistant, stenographer, VPO, forest guard, ATO के एग्जाम लगे हुए हैं, तो सभी के लिए यह यूनिक बुक है और बिल्कुल ओरिएंटेड कंटेंट रखा गया है। यहाँ पर हर एक चैप्टर को अच्छे से यहाँ पर रखा गया है। देखिए इस चैप्टर को हम यहाँ पर पढ़ने जा रहे हैं डिजिटल वित्तीय उपकरण यानी digital financial tool को बिल्कुल अच्छे से डिजाइन किया गया है और आपको समझ में आ जाएगा खुद ही कि इस बुक में क्या-क्या खासियत है। ठीक है, इसी बुक से यहाँ पर आपको इस क्लास से पढ़ाने वाले हैं। और इस बुक को अगर लेना चाहते हैं तो यहाँ पर जो नंबर दिया जा रहा है 9793661506, इस पर आप हंड्रेड रुपये Phone Pay करके या गूगल पे करके आप स्क्रीनशॉट इसी नंबर पर, व्हाट्सएप नंबर भी यही है, इसी नंबर पर आप व्हाट्सएप करते हैं तो आपको इसका E-book प्रोवाइड करा दिया जाएगा। ठीक है, और जब आप स्क्रीनशॉट शेयर करें तो उसके नीचे अपना नाम जरूर मेंशन करें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और यहाँ पर हम लोग पढ़ने वाले हैं digital financial tool और E-book का ही लिया गया है सेगमेंट है। तो सबसे पहले यहाँ पर digital financial tool होता क्या है और इसमें सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं आईएफएससी कोड। और आईएफएससी कोड आखिर होता क्या है, तो यह प्रत्येक बैंक यानी हर एक बैंक का, हर एक बैंक यानी प्रत्येक बैंक ब्रांच का एक यूनिक कोड होता है और इसमें अल्फा न्यूमेरिक कोड होते हैं और इनकी संख्या आपको याद रखना है। इनकी संख्या कितनी है, ग्यारह। और यह कोड आरबीआई प्रदान करता है। ठीक है, किसके द्वारा यह कोड प्रदान किया जाता है, आरबीआई के द्वारा यह कोड प्रदान किया जाता है। तो आईएफएससी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आईएफएससी का फुल फॉर्म होता है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। अब देखिए यहाँ से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं और कैसे आपको क्वेश्चन बनाना है। सबसे पहला तो आपको आईएफएससी कोड को कौन जारी करता है, तो आईएफएससी कोड को आरबीआई प्रदान करते हैं। ठीक है, दूसरा पॉइंट, आईएफएससी कोड की संख्या कितनी होती है, तो यह ग्यारह होती है। आईएफएससी का फुल फॉर्म क्या होता है, इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड, ये भी आपको याद रखना है। यह प्रत्येक बैंक का एक यूनिक कोड होता है, प्रत्येक बैंक के ब्रांच का एक यूनिक कोड होता है आईएफएससी, और यह अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है। तो आशा करता हूँ समझ में आ गया होगा। बिल्कुल यही चीज़ आपको कंप्यूटर के E-book में मिलने वाला है।
चलिए नेक्स्ट है चेक की वैधता। चेक की वैधता कितनी होती है? तो जो इशू डेट होता है, इशू डेट से तीन माह तक चेक की वैधता होती है। मान के चलिए कोई डेट हमने अगर वहाँ चेक भरते समय हमने कोई डेट मान के चलिए अगर तीस रख दिया, ठीक है, तीस छः दो हज़ार चौबीस रख दिया, तो उसके वहाँ से लेकर तीन माह तक वह चेक जो है वैलिड रहेगा। उसके बाद वह उसकी वैलिडिटी समाप्त हो जाएगी। तो वही कह रहा है कि चेक की वैधता होती है इशू डेट से तीन माह तक, ठीक है, इशू डेट से तीन माह तक वहाँ पर चेक की वैधता होती है। अब देखिए यहाँ पर डीएफएस की सेवाएं होती हैं। डीएफएस की सेवाएं कितने तक होती हैं, और यह डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। डीएफएस की सेवाएं जो होती हैं चौबीस गुणे सात गुणे तीन सौ पैंसठ, यानी चौबीस घंटे सातों दिन और तीन सौ पैंसठों दिन यहाँ पर सेवाएं उपलब्ध रहती हैं। आखिर डीएफएस होता क्या है? तो यह डिजिटल फाइनेंशियल सर्विस होता है। डीएफएस का फुल फॉर्म पूछा जाएगा, फुल फॉर्म पे आपको विशेष फोकस करना है। और इस E-book में जो कंटेंट रखा गया है बिल्कुल रेलिवेंट रखा गया है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, यानी इतना आप पढ़ लेते हैं इसके बाहर आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को मिलने वाला है। तो डीएफएस क्या होता है? तो डीएफएस डिजिटल फाइनेंशियल सर्विस होता है। नेक्स्ट है डीएफटी। डीएफटी का फुल फॉर्म क्या होता है? Digital financial tool होता है, ठीक है। क्या है? Digital financial tool. यही डीएफटी हम लोग पढ़ रहे हैं ना, डीएफटी यानी digital financial tool. नेक्स्ट है यूटीआर। यूटीआर क्या होता है? यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस होता है। यह 22 कैरेक्टर का होता है, यह 22 कैरेक्टर का कोड होता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। जब भी आप पेमेंट करते होंगे फ़ोन पे वगैरह से तो एक यूटीआर नंबर मिलता है, ठीक है, एक यूटीआर नंबर मिलता है और वही यूटीआर नंबर का फुल फॉर्म पूछ रहा है तो क्या होता है? यूनिक ट्रांजैक्शन रेफरेंस होता है। अगला क्वेश्चन है नेफ्ट। नेफ्ट का फुल फॉर्म क्या होता है? नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र होता है। ये भी कई बार पूछा जा चुका है। नेफ्ट का फुल फॉर्म आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। नेफ्ट का फुल फॉर्म होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र होता है। चलिए नेक्स्ट है इंटरनेट बैंकिंग। इंटरनेट बैंकिंग में मुख्य सुरक्षा होती है, किसकी सुरक्षा होती है? तो इंटरनेट बैंकिंग में मुख्य सुरक्षा होती है पासवर्ड एड्रेस की, यहाँ पर मुख्य सुरक्षा होती है। चलिए दूसरा पॉइंट है भारतीय रुपए का चिन्ह जो यहाँ पर रखा गया इसको मान्यता मिली। कब मान्यता मिली? तो 15 जुलाई 2010 को भारतीय रुपए के चिन्ह को मान्यता प्रदान की गई। जो आपको आर की तरह दिख रहा है, रा की तरह दिख रहा है, इसमें जो लैंग्वेज सम्मिलित है यह रोमन और देवनागरी का सम्मिलन किया गया है। तो ये भी याद रखिएगा, पूछेगा कि भारतीय रुपए का चिन्ह जो ये दिया गया है इसको मान्यता 15 जुलाई 2010 को दी गई। दिया गया चिन्ह किस लिपियों का संयोग है? तो आपको बताना होगा देवनागरी प्लस रोमन का संयोग है। देखिए हर एक पॉइंट को इसमें हमने समाहित किया है, आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी।
चलिए ओटीपी, ओटीपी क्या होता है? यह वन टाइम पासवर्ड होता है। क्या होता है भैया? वन टाइम पासवर्ड होता है। क्यों सुरक्षित, ओटीपी क्यों सुरक्षित है? प्रत्येक एक्सेस के लिए भिन्न होता है। ऐसा क्या होता है, जैसे ओटीपी आप कोई चीज़ रजिस्टर्ड कर रहे हैं, आपके नंबर पर ओटीपी आता है, ये क्या होता है, एक मिनट के लिए होता है या दो मिनट के लिए होता है, पाँच मिनट के लिए होता है। उसके बाद दोबारा से आप रिसेंड करेंगे, रिसेंड मैसेज करेंगे, तब जाके दोबारा ओटीपी आएगा। यानी इसका जो एक्सेस होता है उसी टाइम के लिए होता है, ठीक है। यानी हर बार जब एक्सेस करेंगे तो हमेशा भिन्न भिन्न ओटीपी रहेगा। तो ओटीपी क्या है, ओटीपी क्यों सुरक्षित है? क्योंकि प्रत्येक एक्सेस के लिए यह भिन्न भिन्न होता है। ओटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? वन टाइम पासवर्ड इसका फुल फॉर्म होता है, यानी पूर्ण रूप होता है। नेक्स्ट है एफडी। एफडी क्या होता है? Fix deposit. इसकी अवधि होती है सात दिन से लेकर सात साल तक होती है, ठीक है। सात दिन से दस साल तक होती है, सात दिन से दस साल तक एफडी की अवधि होती है। इसको याद रखिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। एफडी की यानी फिक्स डिपॉजिट की अवधि होती है कितनी होती है? सात दिन से दस साल तक होती है। कई बार ऐसा होता ना कि ऑप्शन में दस साल नहीं दिया होता है, ऑप्शन में सात दिन ही दिया होता है, तो इसको विशेष फोकस करिएगा। तो सात दिन से दस साल तक होती है। चलिए नेक्स्ट है, निजी लोन की अवधि क्या होती है? निजी लोन की अवधि जो होती है बारह माह से साठ माह होती है। इसको भी याद रखिएगा, बारह माह से साठ माह तक निजी लोन की अवधि होती है। चलिए नेक्स्ट है, यदि ग्राहक अपने खाते में जमा धनराशि से अधिक राशि निकालता है तो उसे कहते हैं ओवरड्राफ्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? ओवरड्राफ्ट कहते हैं। ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, यदि ग्राहक अपने खाते में जमा धनराशि से अधिक राशि निकालता है तो उसे क्या कहते हैं? तो आप इसको याद कर लीजिए, रट लीजिए, ओवरड्राफ्ट कहते हैं, उसको ओवरड्राफ्ट कहते हैं। नेक्स्ट वन है, लंदन की रॉयल टकसाल शाखा घोषित की गई थी, कहाँ घोषित की गई थी? तो लंदन की रॉयल टकसाल शाखा घोषित की गई थी, मुंबई में घोषित की गई थी। चलिए नेक्स्ट है, आधार सीडिंग क्या है? आधार सीडिंग क्या होता है? तो बैंक अकाउंट से आधार को जोड़ना ही आधार सीडिंग होता है, ठीक है। आपके पास बैंक अकाउंट है, यूनियन में है, एसबीआई में है, पंजाब नेशनल बैंक में है, किसी में भी आपका अकाउंट है, आपके बैंक अकाउंट है ना, उससे आप आधार कार्ड को जोड़ देते हैं, वही आपका आधार सीडिंग होता है। तो बैंक अकाउंट से आधार को कनेक्ट कर देना, आधार से जोड़ देना, उसी को हम आधार सीडिंग कहते हैं और यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। चलिए नेक्स्ट है पिन। पिन का पूर्ण रूप क्या होता है? तो पिन का पूर्ण रूप होता है पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। क्या होता है भैया? पिन का पूर्ण रूप पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, इसको अच्छे से याद रखिएगा।
नेक्स्ट वन है, बैंक क्रॉसपॉन्डेंट कौन है? तो एक एजेंट जो बैंकिंग सर्विस देता है वह बैंक क्रॉसपॉन्डेंट होता है। एक ऐसा एजेंट जो बैंकिंग सर्विस देता है उसे हम कहते हैं बैंक क्रॉसपॉन्डेंट कहते हैं। नेक्स्ट है, ई कॉमर्स का वह आयाम जो राष्ट्रीय सीमाओं के पार वाणिज्य को सक्षम बनाता है उसे क्या कहते हैं? उसे विश्वव्यापी पहुंच कहते हैं। याद रखिएगा, एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ई कॉमर्स का वह आयाम जो राष्ट्रीय सीमाओं के पार वाणिज्य को सक्षम बनाता है उसे कहते हैं विश्वव्यापी पहुंच कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म कब लॉन्च किया गया? तो भारत का पहला ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म 1999 में लॉन्च किया गया, जिसका नाम क्या था? इसका नाम याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नाम था फैबमार्ट डॉट कॉम। ठीक है, क्या था? फैबमार्ट डॉट कॉम था। भारत का पहला ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म 1999 में लॉन्च किया गया, जिसका नाम था फैबमार्ट डॉट कॉम था। चलिए नेक्स्ट वन है, भारत में ई कॉमर्स का जनक किसे कहा जाता है? तो भारत में ई कॉमर्स का जनक वैथी श्रवण को कहा जाता है। ठीक है, किसको? वैथी श्रवण को कहा जाता है, वैथी श्रवण को कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भारत में ई कॉमर्स का जनक किसे कहा जाता है? वैथी श्रवण को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ई कॉमर्स के विकास की शुरुआत में जिस आदर्शवादी बाजार की कल्पना की गई थी उसे का, उसे कहा जाता है, उसे बट्रेड बाजार कहा जाता है। ई कॉमर्स के विकास की शुरुआत में जिस आदर्शवादी बाजार की कल्पना की गई थी उसे कहा जाता है बट्रेड बाजार कहा जाता है। फ्रेंड्स, एक ज़रूरी सूचना है कि आपको बता दें, कम जो यूपी स्पेशल की बुक है आपको नेक्स्ट मंथ मिलेगी और इसमें यूपी जी के पूरा कंप्लीट रहेगा और साथ ही साथ यूपी स्पेशल के साथ साथ, ठीक है, यहाँ पर यूपी का जो टोटल करंट अफेयर है बिल्कुल कवर रहेगा और बिल्कुल ओरिएंटेड कंटेंट रहेगा और जो करंट अफेयर रहेगा डेफिनेटली आपको क्वेश्चन वहाँ से देखने को मिलेगा, क्योंकि एक एक क्वेश्चन वहाँ से सिलेक्ट करके हम रख रहे हैं। और यहाँ पर हमने जनवरी और फरवरी मंथ का पूरा कंप्लीट कर लिया है और बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और इतना आप करंट अफेयर कर लेंगे, जितना करवा देंगे, इससे बाहर आपको एक सिंगल भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट मंथ ई बुक जारी होगी यूपी जीके की, उसमें यूपी जीके और यूपी करंट अफेयर दोनों ऐड रहेगा और साथ ही साथ आपको पाँच प्रैक्टिस सेट भी दिया जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोग तैयार रहिए, ज़बरदस्त बुक आपको मिलने वाली है। जिस प्रकार कंप्यूटर की E-book प्रोवाइड की गई है उसी प्रकार आपको यूपी स्पेशल की भी बुक प्रोवाइड कीजिए। बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर काम चल रहा है।
चलिए नेक्स्ट वन है, बिजनेस की सभी ज़रूरतों का समाधान है। बिजनेस की सभी ज़रूरतों का समाधान होता है किससे? ईआरपी से होता है। बिजनेस की जितनी भी रिक्वायरमेंट होती है उसका समाधान किससे होता है? ईआरपी से होता है, यानी इंटरप्राइजेज रिसोर्स प्लानिंग के द्वारा होता है। किसके द्वारा? इंटरप्राइजेज रिसोर्स प्लानिंग के द्वारा बिजनेस की सभी ज़रूरतों का समाधान होता है। नेक्स्ट वन है, किस बिजनेस मॉडल में प्रत्यक्ष इनपुट के लिए एक स्वतंत्र स्वामित्व वाला वर्टिकल डिजिटल मार्केट प्लस शामिल है? तो यह अदला बदली होता है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। किस बिजनेस मॉडल में प्रत्यक्ष इनपुट के लिए एक स्वतंत्र स्वामित्व वाला वर्टिकल डिजिटल मार्केट प्लस शामिल है? तो यह अदला बदली के द्वारा शामिल है। नेक्स्ट वन है, उन्नीस सौ इकसठ में, 1961 की बात कर रहा है, 1961 में पैकेट स्विचिंग नेटवर्क पर एक पेपर प्रकाशित किया। किसने प्रकाशित किया? तो लियोनार्ड क्लेन राक ने प्रकाशित किया था। बहुत ज़बरदस्त यहाँ कलेक्शन किया गया था क्वेश्चन का। तो उन्नीस सौ इकसठ में पैकेट स्विचिंग नेटवर्क पर एक पेपर प्रकाशित किया गया। किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? लियोनार्ड क्लेन राक के द्वारा प्रकाशित किया गया था। चलिए नेक्स्ट है, पिंग क्या होता है? जो पिंग कमांड होता है आखिर होता क्या है? तो यह एक प्रोग्राम है जिसे आप अपने क्लाइंट और सर्वर के बीच कनेक्शन की जांच करने के लिए विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में डॉस प्रॉम्प्ट से चला सकते हैं। तो डॉस का मतलब क्या होता है? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो पिंग कमांड पूछा गया प्रश्न है, इसको भी अच्छे से याद रखिए। यह क्या होता है? यह एक प्रकार का प्रोग्राम है जिसे आप अपने क्लाइंट और सर्वर के बीच कनेक्शन की जांच कर सकते हैं कि कनेक्शन सही से वर्क कर रहा है या नहीं। नेक्स्ट है, किस प्रकार का ई कॉमर्स कंपनियों के बीच स्थापित होता है? तो कंपनियों के बीच किस प्रकार का कॉमर्स स्थापित होता है? यह बी टू बी होता है, यानी बिजनेस टू बिजनेस होता है। अगला है, जब कोई व्यवसाय अपने उत्पादों को इंटरनेट पर उपभोक्ताओं को बेचता है तो इसे क्या कहा जाता है? इसे बी टू सी कहा जाता है। क्या कहते हैं भैया? बी टू सी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट पर आपूर्ति और सेवाओं के व्यापार से व्यापार खरीद और बिक्री के लिए एक विधि है, उसे क्या कहते हैं? ई टेलिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? ई टेलिंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, एन ई जी पी का सफल प्रोजेक्ट क्या है? एन ई जी पी का सफल प्रोजेक्ट है पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट, यानी जो एन ई जी पी का पूर्ण रूप मतलब पूछ रहा है तो पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट होता है। ठीक है, एन ई जी पी का सफल प्रोजेक्ट क्या है? पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट होता है, पी एस पी होता है। ठीक है, याद रखिएगा, यानी पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट का कई बार ऐसे पूछ लेता है पी एस पी का पूर्ण रूप क्या है, तो पी एस पी का पूर्ण रूप होता है पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट होता है। तो एन ई जी पी का सफल प्रोजेक्ट कौन सा रहा? पी एस पी रहा, और पी एस पी का जो पूर्ण रूप होता है पासपोर्ट सेवा प्रोजेक्ट होता है।
डिजी लॉकर अप्रूव होता है किसके द्वारा? यह क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। तो डिजी लॉकर अप्रूव करने के लिए आधार कार्ड होना चाहिए, ठीक है। डिजी लॉकर में आप अपने डॉक्यूमेंट को रखते हैं तो वह कैसे अप्रूव होता है? आधार कार्ड से अप्रूव होता है। नेक्स्ट है अली बाबा के फाउंडर कौन है? तो अली बाबा के फाउंडर जैक मा है। कौन है? जैक मा अली बाबा के फाउंडर हैं। नेक्स्ट वन है क्यू आर कोड। तो भैया क्यू आर कोड से आप पेमेंट करते हैं ना, तो क्यू आर कोड का जो फुल फॉर्म होता है या होता है क्विक रिस्पांस कोड होता है। क्या होता है? क्विक रिस्पांस कोड होता है। एक्चुअली जब आप जैसे ही पेमेंट करने जाते हैं तुरंत कुछ भी एरिया इसका टच करता है तुरंत ऑटोमेटिक वह रिस्पॉन्ड कर जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर कहा जाता है क्विक रिस्पांस कोड। याद रखिएगा क्यू आर कोड बहुत चर्चा में रहता है, तो यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है यूपीआई। यूपीआई का पूर्ण रूप क्या होता है? यूपीआई का पूर्ण रूप यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है और इसको कौन नियंत्रित करता है? आरबीआई के द्वारा इसका नियंत्रण किया जाता है। एईपीएस का अर्थ क्या होता है? आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम होता है। नेक्स्ट है यूएसएसडी का पूर्ण रूप क्या होता है? अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा होता है। देखिए यूएसएसडी का पूर्ण रूप जो है अभी जल्दी हमने करवाया था और जो कंप्यूटर के टॉप ट्वेंटी नाम की सीरीज है वो आपको देखने को मिलती है, उसमें ज़बरदस्त क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है, तो उस सीरीज को भी आप लोग जरूर देखा करिए। अलग से प्लेलिस्ट भी हमने क्रिएट किया है, प्लेलिस्ट में जाकर आप अच्छे से उसको देखिए। यूएसएसडी इसके माध्यम के बिना स्मार्टफोन और इंटरनेट कनेक्शन जो है के द्वारा जो है star nine nine hash code का उपयोग करके पैसा ट्रांसफ़र किया जा सकता है। बिना किसी स्मार्टफोन के और बिना किसी इंटरनेट के माध्यम से अगर पैसा आप सेंड करना चाहते हैं तो यह star nine nine hash code का प्रयोग करके पैसा ट्रांसफ़र किया जाता है और इसके द्वारा अकाउंट बैलेंस, बैंक स्टेटमेंट देखा जा सकता है। और इसी में एक आता है full form E F T. E F T का फुल फॉर्म क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र होता है। देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर इस प्रकार E-book में डिजाइन किया गया है। तो अगर E-book अभी तक आप परचेज नहीं किए हैं तो E-book आज ही परचेज करें। परचेज करने का तरीका हमने बता दिया है कि nine seven nine three double six one five zero six पर आपको फ़ोन पे करना है। कितना करना है? हंड्रेड रुपये, ठीक है। हंड्रेड रुपये आपको फ़ोन पे करना है और फ़ोन पे करने के बाद इसी नंबर पर आपको स्क्रीनशॉट शेयर करना है अपने नाम के साथ और आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा और आपको नोट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर हमने पूरा यहाँ पर मेहनत किया है, बस आप इसको अच्छे से रट जाइए एग्जाम से पहले चार पाँच बार और आप ईजिली बता रहे हैं अच्छा स्कोर कर जाएंगे, ठीक है। बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से यहाँ बनाया गया है। तो नंबर दिया गया nine seven nine three double six one five zero six पर, यहाँ पर आप फ़ोन पे करके इस नंबर पर इस E-book को ले सकते हैं, ठीक है। हंड्रेड रुपीज़ की प्राइस है।
नेक्स्ट है ई वॉलेट के प्रकार, ठीक है, ई वॉलेट के इसी में आता है आपका ई वॉलेट। ई वॉलेट के प्रकार कौन से हैं? पेटीएम है, ठीक है, साइट्रस वॉलेट है, एस बी आई बडी है, मोबीक्विक है और I T Z cash है, ऑक्सीजन वॉलेट है, एच डी एफ सी है और आई सी आई सी आई पैकेट्स है। तो इसमें से आपको क्या पूछा जाएगा, प्रश्न कैसे पूछा जाएगा? यहाँ पर पूछेगा इनमें से कौन सा ई वॉलेट का प्रकार है या ई वॉलेट का प्रकार नहीं है। तो बस इसको आप अच्छे से याद करिएगा क्योंकि यहाँ से प्रश्न जरूर आपको देखने को मिले, मिलने वाला है। नेक्स्ट है पी ओ एस। पी ओ एस का पूर्ण रूप क्या होता है? पॉइंट ऑफ सेल होता है। नेक्स्ट है R T G S. R T G S का पूर्ण रूप क्या होता है? रियल टाइम ग्रास सेटलमेंट होता है। आर टी जी एस करने की न्यूनतम सीमा दो लाख और मैक्सिमम दस लाख है, ठीक है। आर टी जी एस करने की न्यूनतम सीमा दो लाख और मैक्सिमम दस लाख है। नेक्स्ट पूर्ण रूप है I am P S का पूर्ण रूप क्या होता है? इमीडिएट पेमेंट सर्विस होता है। अगला है एम एम I D का पूर्ण रूप क्या होता है? तो मोबाइल मनी आइडेंटिफायर होता है। क्या होता है? Mobile money identifier M M I D का पूर्ण रूप होता है। यह सात डिजिट का होता है। नंबर याद रखिएगा, बहुत ज़रूरी है। ये नंबर आपको याद रखना है कितने डिजिट का होता है। M M I D seven digit का नंबर होता है। पूर्ण रूप है मोबाइल मनी आइडेंटिफायर होता है। नेक्स्ट है I M E I, इसका पूर्ण रूप क्या होता है? इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी होता है। क्या होता है? इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी होता है। नेक्स्ट वन है बैंकिंग सेक्टर में अधिक संख्या में चेकों को तेजी से निस्तारण करने के लिए कौन सा चीज़ यूज किया जाता है? तो एम आई सी आर यूज किया जाता है, ठीक है। चलिए, के वाई सी का पूर्ण रूप क्या होता है? नो योर कस्टमर होता है। के वाई सी का पूर्ण रूप क्या होता है? नो योर कस्टमर होता है। यू एस एस डी को हम कितने भाषाओं में प्रयोग कर सकते हैं? याद रखिएगा यू एस एस डी को हम बारह भाषाओं में प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है पैन। पैन का पूर्ण रूप क्या होता है? परमानेंट अकाउंट होता है। क्या होता है? पैन का पूर्ण रूप परमानेंट अकाउंट नंबर होता है। नेक्स्ट है यम आधार डाउनलोड करने के लिए क्या होना चाहिए? तो आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए, इंटरनेट कनेक्टिविटी होना चाहिए और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए। इतनी चीज़ें आपके पास रहेंगी तो आप यम आधार कार्ड कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं, यानी ईजिली इसको एक्सेस करके आप डाउनलोड कर सकते हैं अगर आपका आधार खो गया है। तो क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए? एंड्रॉयड फ़ोन होना चाहिए, इंटरनेट कनेक्टिविटी होनी चाहिए और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ से हम लोगों ने अच्छे से कवर किया। यहाँ पर जूनियर असिस्टेंट, स्टेनोग्राफर सभी के लिए ज़बरदस्त कलेक्शन यहाँ पर किया गया है, ठीक है। तो कंप्यूटर की E-book से यहाँ पर हमने आज digital financial tool को कवर किया और यहाँ पर आप अगर अभी तक E-book को नहीं परचेज किए हैं तो आज ही E-book को परचेज करें। बिल्कुल ज़बरदस्त यहाँ पर कंटेंट रखा गया है और बिल्कुल ओरिएंटेड है।
और टॉपिक वाइज सब कुछ आपको देखने को यहाँ पर मिलेगा, क्योंकि मार्केट में ऐसी कोई बुक नहीं है जो आपको सिस्टमेटिक या चैप्टर आपको देखने को मिल जाए और एग्जाम के रिलेवेंट हो। और जो आपका नंबर यहाँ पर दिया गया है 9793661506, इस नंबर पर हंड्रेड रुपये पे करके आप इस E-Book को ले सकते हैं। और एक बात बता दें, यहाँ पर आज अभी तक जो है 300 से ज़्यादा लोगों ने इस बुक को परचेज कर लिया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज ही इस बुक को परचेज करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए करके जाइएगा और एक प्यारा सा कमेंट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।